आजकल जवा और कम उम्रे दिखने के लिए लोग तरा-तरा के उपाय करते हैं लेकिन वो कुछ ऐसी आदतों को नजर अंदास कर देते हैं जो जल्ब बुड़ापे में पहुचाने की वज़ा बन जाती है हर कोई चाहता है कि वो सदा जवार है लोग उससे पूछे कि आपकी तवचा से तो उम्र का पता नहीं चलता हर इंसान शरीर को नुकसान पहुचाने वाली कोई न कोई बुरी आदत तो जरूर होती है ये आदते ना सिर्फ हमारी सेहत के लिए नुकसान दाय होती है बलकि एजिंग प्रोसेसे को भी तेज कर देती है ऐसे में आप कम उम्र में ही बुड़े देखने लगते हैं आये जानते हैं कौन सी हैं वो आदते टेंशन किसी भी बात को लेकर जादा चिंता करने से लोग जल्दी बुड़े हो सकते हैं वो किसी दिमाग या शारिक बीमारी का भी शिकार हो सकते हैं ये हमें महसूस नहीं होता है लेकिन टेंशन एक बेहत जानलेवा और साइलिन किलर है इसलिए लंबे समय तक जवा रहना है तो बहुत जानत तनाव लेने से बचे पूरी नीन लेना रोजान साथ से आठ गंटे की नीन ना लेना भी एक बड़ी समस्या है जिसका तनाव से गहरा कनेक्शन है नीन हमें फिर से जवा और तनाव मुक्त रहने में मदद करती है और एजिंग प्रोसेस को दीमा करती है लेकिन कुछ लोग इसे गंबीरता से नहीं लेते है युवाओं में यह दिक्कत काफी तेजी से बढ़ रही है जिसके साइड एफेक्ट भविश में देखने को मिल सकते हैं फिजिकल इनक्टिविटी फिजिकल इक्टिविटी ना होना हमें कई बीमारियों का शिकार बना सकती है क्योंकि एक्सेसाइज ना करना या दैनिक दिन चरियर में शरीर को परियाप्त एक्टिव ना रखने का असर सीधा हमारी सेहत पर पड़ता है ऐसे में शरीर को बीमारियां जल्दी घेर लेती हैं और वो तेजी से बुड़ापे की और बढ़ती है सही डाइट ना लेना तेजी से बढ़ती उम्र के लिए खराब डाइट भी काफी हद तक जिम्मिदार है सोडा, प्रोसीट फूट और फैटी फूट जैसी चीज हमारी डाइट का बड़ा हिस्सा बनी है हमारी जीवन प्रत्याशत दर में कटोती के लिए ये सबसे ज़ादा जिम्मिदार है इसलिए खराब डाइट लेने से बचे और हैल्दी खाए स्मोकिंग और ड्रिंकिंग स्ट्रेस या इंजाइटी से बचने के लिए बहुत से लोग अलकोहल, तमाकू या ड्रक्स चैसी चीजों का सेवन करने लगे हैं इससे यूवा पीडी ज़ादा अकरशित हो रही है इनके ओवर डोस से इंसान की मौत हो सकती है लेकिन इससे भी पहले इसका लगातार और ज़ादा सेवन तेजी से बुड़ापे की ओर ढखेलता है ये दिमाग और वजन से जुड़ी समस्याओं को बढ़ा कर एज़ फेक्टर की साथ खिलवार करती है